हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Learn Technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। गवर्नमेंट जॉब है, परमानेंट जॉब है। आवेदन मांगे गए हैं अलग अलग पोजीशंस के लिए, जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। सुपरवाइजर की पोस्ट है। इसके अलावा जो है वो एम एस डब्ल्यू यानी कि मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए आवेदन मांगे गए हैं, जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने की फ़ीस मात्र पचास रुपये रखी गई है। एस सी एस टी वालों को वो भी देने की ज़रूरत नहीं है। तो डिटेल में हम लोग इसके पूरे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि कौन-कौन एलिजिबल है। तो सिर्फ मेल कैंडिडेट एलिजिबल है। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। सिटीजन ऑफ इंडिया जो है वो बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो रिटन टेस्ट होगा, प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, इसके अलावा फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसके द्वारा सिलेक्शन होने वाली है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन जो है वो आपको पुणे में भेजनी है। यहाँ पे उसका एड्रेस दिया हुआ है, इसी एड्रेस पे आपको जो है वो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू जो है अपनी एप्लीकेशन ऑफलाइन मोड से सबमिट कर देनी है। ऑनलाइन मोड से आवेदन नहीं करना है, सिर्फ आपको एप्लीकेशन फ़ीस ऑनलाइन मोड से पे करनी है। उसका ई रिसिप्ट आपको डाउनलोड कर लेना है और आपके जितने भी जो है वो डॉक्यूमेंट है उनकी फ़ोटोकॉपीज़ के साथ जो है उनके बताए हुए एड्रेस पे आपको भेज देना है। आप चाहें तो यहाँ पे जो है वो इस Notification को रीड कर सकते हैं और अगर आपको लगता है आप एलिजिबल हैं तो आवेदन करिएगा। ड्राफ्ट्समैन की दोस्तों रिक्रूटमेंट है, सुपरवाइजर की रिक्रूटमेंट है, इसके अलावा मल्टी स्किल्ड वर्कर की रिक्रूटमेंट है। अठारह से लेकर सताईस साल तक की एज का क्राइटेरिया रखा गया है। सिर्फ मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए अठारह से पच्चीस साल की एज का क्राइटेरिया रखा गया है। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है। ये लिंक है, यहाँ पे क्लिक करके आपको जो है एप्लीकेशन फीस जमा करनी है। उसके बाद ई रिसिप्ट निकाल लेना है। सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपीज के साथ आपको ई रिसिप्ट भी लगाना है, जिसके बारे में हम लोग थोड़ी देर में बात करेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म को आप हिंदी, इंग्लिश किसी भी भाषा में चाहें तो फिल कर सकते हैं। पचास रुपये फीस आपको पे करनी है। आप जनरल से आते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं, अदर बैकवर्ड क्लासेस से आते हैं यानी कि ओबीसी से आते हैं। बाकी एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए किसी भी तरह की फ़ीस का क्राइटेरिया नहीं रखा गया, आप बिना फीस के आवेदन कर सकते हैं। 45 डेज़ का आपको टाइम दिया गया है। आपकी एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट है वो यहाँ पे बताई नहीं गई है, लेकिन 45 डेज़ उन्होंने बताया है। थर्टीन्थ जुलाई से लेके यहाँ पे 45 डेज़ आप देख लीजिएगा कितना होता है, तब तक आपकी एप्लीकेशन वहाँ पे पहुँच जानी चाहिए। बाकी अगर आप हिली एरिया से आते हैं तो यहाँ पे 60 डेज़ का टाइम आपको मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस में उन्होंने साफ-साफ लिखा है कि रिटन एग्जाम होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा और उसके बाद प्रैक्टिकल टेस्ट के माध्यम से आपकी सिलेक्शन होने वाली है। क्वालिफिकेशन की तरफ दोस्तों बढ़ते हैं। ड्राफ्ट्समैन के लिए आपने टेन प्लस टू कर रखा है साइंस सब्जेक्ट के साथ, साथ में दो साल का सर्टिफिकेट है आपके पास आर्किटेक्चर का या ड्राफ्ट्समैनशिप का, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। सुपरवाइजर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए डिग्री कर रखी है, साथ में जो है आपके पास नेशनल कैडेट का जो है वो कोड बी का सर्टिफिकेट है, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। सुपरवाइजर स्टोर के लिए आपने डिग्री कर रखी है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, साथ में आपके पास जो है वो सर्टिफिकेट है मटेरियल मैनेजमेंट का, स्टोर कीपिंग का, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है वो सुपरवाइजर की एक और रिक्रूटमेंट है जिसमें कि आपने डिग्री कर रखी है साइंस में, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। हिंदी टाइपिस्ट के लिए टेन प्लस टू मांगा गया है, साथ में टाइपिंग स्पीड आपकी थर्टी वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। ऑपरेटर कम्युनिकेशन के लिए टेंथ पास बिल्कुल एलिजिबल है, साथ में आपके पास वायरलेस ऑपरेटर का या रेडियो मैकेनिक का सर्टिफिकेट जो है वो होना चाहिए, आईटीआई का, आप अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रीशियन के लिए भी दोस्तों यहाँ पे आपने टेंथ पास कर रखी है, साथ में ऑटो, ऑटो जो इलेक्ट्रीशियन है इसका आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट है, साथ में एक साल का एक्सपीरियंस है, आप अप्लाई कर सकते हैं। या सर्टिफिकेट चलेगा या इलेक्ट्रीशियन का एक साल का एक्सपीरियंस चल जाएगा। वेल्डर के लिए भी सेम टेन प्लस टू के साथ आपने जो है वो इलेक्ट्रिकल एंड गैस जो है वो वेल्डर में यहाँ पे जो है वो आईटीआई कर रखी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा multi skilled worker black smith के लिए दोस्तों टेंथ पास एलिजिबल हैं, साथ में आपके पास जो है वो सर्टिफिकेट होना चाहिए ब्लैक स्मिथ का, आईटीआई का, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा मल्टी स्किल्ड वर्कर के लिए यहाँ पे टेंथ पास के साथ प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए ट्रेड में, यानी कि आपको कुकिंग आनी चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो 246 वैकेंसीज है, शायद आगे पीछे हो सकती हैं, और इनके लिए ही आपको आवेदन करना है। ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, एग्जामिनेशन भी अक्रॉस इंडिया आपके कंडक्ट किए जाएंगे। सिलेबस की बात करें, यहाँ पे सिलेबस की जानकारी आपको Notification में मिल जाएगी। हर एक पोस्ट के लिए अलग सिलेबस का क्राइटेरिया है, वो आके आप इसी Notification में रीड कर सकते हैं। Notification का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की बात करें तो वन माइल रन जो है रनिंग आपको आएगा, जो आपको टेन मिनट में जो है वो करना पड़ेगा। इसके अलावा बात करें यहाँ पे क्राइटेरिया हाइट का, चेस्ट का, तो उसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है, किस किस रीजन से आप आते हैं और कितना आपका जो है वो क्राइटेरिया होना चाहिए चेस्ट का, उसकी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, आप आके रीड कर लीजिएगा। ये एप्लीकेशन फॉर्म है दोस्तों जो आपको फिल करके भेजना है, यहाँ पे फोटोकॉपीज लगानी है और साथ में आपको जो है यहाँ पे पिक्चर अपनी अटैच कर देनी है और बाकी पिक्चर्स जो है वो साथ में भेजिएगा। अगर एक पिक्चर मिसप्लेस हो जाती है तो दूसरी काम आ जाती है। और आपको पुणे में भेजनी है और ये आपका जो रिटन टेस्ट फिजिकल आपका होने वाला है, ये मुझे लगता है कि पुणे में होगा और यहाँ पे Notification में भी हमने कहीं रीड करा था कि पुणे में होने वाला है, तो अगर आप जा सकते हैं तो ही आवेदन करिएगा। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई उनकी ऑफिशियल जो है वो Notification में, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके Notification को रीड करिए। एलिजिबल हैं तो बिल्कुल आवेदन आप कर सकते हैं, आवेदन शुरू हो चुके हैं। यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।